जी हाँ नमस्कार। आप सभी का ईकेटी हिंदी पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। कैसे हो आप सभी? आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और आने वाले 15 सितंबर 2024 से पूरे देश भर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 बड़े लाभ देने जा रहे हैं। अगर आप गरीब परिवार से हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देख लें, क्योंकि भाई गरीब परिवारों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा दिया गया है सरकार की तरफ से। आपको बताएँगे अठारह हज़ार रुपये तक अब आपको मिलने जा रहे हैं बिल्कुल फ्री। और जिनके पास बना हुआ है बीपीएल का राशन कार्ड, चाहे पीला हो चाहे गुलाबी हो चाहे आपके पास हरा राशन कार्ड हो, आप जिससे राशन लेते हैं उस राशन कार्ड पर आपको 10 लाभ सरकार देने जा रही है आने वाले 15 सितंबर 2024 से। आपको बता दें, लगातार देश भर में विधानसभा चुनाव का शोर है और कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव है, कुछ राज्यों में विधानसभा के चुनाव आने वाले महीनों में होने वाले हैं और चुनाव को देखते हुए मोदी सरकार लगातार एक्शन में है और नए फैसले लिए गए हैं। आपको बताएँगे किस प्रकार से आपको फ़ायदा दिया गया है। उससे पहले आप YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे, अगर आपके पास आयुष्मान भारत कार्ड बना हुआ है और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सबसे क्रांतिकारी योजना थी आयुष्मान भारत कार्ड, अगर आपके पास बना हुआ है तो सरकार ने अब 10 लाख रुपए तक का इलाज करने की गारंटी आपको दी है। आपको बता दें, पहले 5 लाख रुपए तक का इलाज आपका आयुष्मान भारत कार्ड के तहत किया जाता था, अब आपका 10 लाख रुपए तक का इलाज किया जाएगा, जिसमें 5 लाख रुपए तक का तो आपको इलाज किया जाएगा। अगर किसी मेंबर की इलाज करने के दौरान मृत्यु हो जाती है तो ऐसे परिवार को 5 लाख रुपए अतिरिक्त अलग से नगद भी दिए जाएँगे ताकि वो परिवार टूटे ना, बिखरे ना। ठीक है भाई, वही हम बात करेंगे ऐसे परिवारों की जिन परिवारों ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना से अन्न लेते हैं, चाहे गेहूँ लेते हैं, चाहे चीनी लेते हैं, चाहे चावल लेती हैं, ऐसे परिवारों के लिए बड़ी खुशखबरी है। अब आप पूरे देश भर में, जी हाँ, कहीं पर भी जाकर के राशन ले सकते हैं। आपको बता दें, चाहे आप किसी भी राज्य के हैं और किसी भी राज्य में जाकर के राशन ले सकते हैं। सरकार ने आने वाले 15 सितंबर से ये फैसला लिया है कि आप कहीं पर भी जाकर के राशन ले सकते हैं। आपको क्या करना पड़ रहा है, आपको आधार कार्ड के साथ अपने राशन कार्ड को लिंक करना पड़ रहा है। अगर आपने अभी तक भी नहीं करवाया है तो आप जल्द करवा लें, क्योंकि भी सरकार ने समय जो है वो बहुत ही कम दिया है। अब आपके पास कुछ 2 से 3 दिन का ही समय बचा हुआ है, आप ज़रूर करवा लें। 15 सितंबर के बाद आपको ये जो मौका है ये नहीं दिया जाएगा और आपके जो राशन कार्ड है इस पे आपको जो सुविधा है, मूलभूत जो सुविधा आपको प्रताप प्रताप की जा रही है सरकार की तरफ से, वो आपको नहीं दी जाएगी। वहीं आपको बता दें, जिनके पास भी राशन कार्ड नहीं है, ध्यान दें, बहुत से ऐसे गरीब परिवार अभी भी बचे हुए हैं जिनके पास राशन कार्ड नहीं है। केंद्र सरकार, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने ऐलान करते हुए कहा है कि ऐसे परिवारों को हम राशन कार्ड के साथ जोड़ रहे हैं।
जिनके पास राशन कार्ड नहीं है वो ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर लें। मात्र 20 दिन के अंदर ही आपका राशन कार्ड बन करके ऑनलाइन तरीके से ही आपके पास आ जाएगा। आप उसे डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं और तमाम वो सुविधा आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपको राशन कार्ड पर दी जाती है। वहीं हम बात करेंगे, सरकार ने अब अठारह हज़ार रुपये देने की घोषणा कर दी है। जिनके पास भी राशन कार्ड है, पीला हो चाहे गुलाबी हो, अगर आपके पास मकान है लेकिन आपके पास शौचालय नहीं है, क्योंकि भाई सरकार ने शौचालय योजना के तहत पहले भी आठ हज़ार से बारह हज़ार रुपये तक की जो राशि है वो देने की घोषणा की हुई है और पहले भी सरकार देती आई है और आगे भी देती रहेगी। लेकिन आपको बता दें, अब सरकार बारह हज़ार रुपये से बढ़ा करके अठारह हज़ार रुपये की जो राशि है वो दे रही है। कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव को देखते हुए सरकार ने ये जो फैसला है ये लिया है और ये जो फैसला है बहुत ही क्रांतिकारी फैसला है कि आपको बता दें, लगातार सरकार जो है वो गरीब परिवारों के हक में सोच रही है और जैसे कांग्रेस ने ऐलान किया कि हम शौचालय के लिए पचास हज़ार रुपये तक की राशि जारी करेंगे, तो मोदी सरकार ने भी ऐलान कर दिया अब अठारह हज़ार रुपये हम देंगे, क्योंकि भाई कांग्रेस की तो सरकार आएगी तब दिए जाएगी, लेकिन अभी फ़िलहाल मोदी की सरकार है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एनडीए प्लस बीजेपी की सरकार है, इसने ऐलान कर दिया है और ये आपको फ़ायदा दिया जाएगा। वहीं जिन परिवारों के पास अभी भी अपना खुद का पक्का मकान नहीं है, ऐसे परिवारों के लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी लेके आए हैं। आज की बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, आपको बता दें 15 सितंबर से अब अपना घर योजना, जी हाँ, सरकार एक योजना लेके आ रही है, अपना घर योजना। इस योजना के तहत आप ऑनलाइन तरीके से आवेदन करेंगी, अगर आप महिला हैं चाहे पुरुष है, अगर आप आवेदन करेंगी तो आपको मात्र दो दिन के अंदर ही जी आपका फार्म जो है वो अप्रूवल कर लिया जाएगा। उसके बाद आपको अपना घर योजना के तहत ढाई लाख रुपए से लेकर पाँच लाख रुपए तक की जो राशि है वो दी जाएगी और आपको सौ गज का जो प्लॉट है वो भी दिया जाएगा। सरकार ने ऐलान करते हुए कहा है कि सौ गज का प्लॉट वह ढाई लाख रुपए से लेकर पाँच लाख रुपए तक की जो राशि है वो अब गरीब परिवारों को दी जाएगी, ताकि वो प्लॉट में अपना जो मकान है वो सही ढंग से बना सकें। आपको बता दें, लगातार सरकार गरीब परिवारों के बारे में सोच रही है और LPG गैस सिलेंडर को लेकर भी बड़ी अपडेट है। LPG जो गैस सिलेंडर है, लगातार इनके जो दाम थे वो बढ़ते जा रहे थे। सरकार ने अब ऐलान कर दिया है कि आने वाले 15 सितंबर के बाद अब आप LPG गैस सिलेंडर जैसे ही रिफिल करवाएंगे, पाँच सौ रुपये की सब्सिडी आपके बैंक में मिलेगी। तीन सौ रुपये से बढ़ा करके पाँच सौ रुपये अब सरकार ने कर दिए हैं, यानी कि तीन सौ रुपये नहीं, अब आपको सीधे तौर पर पाँच सौ रुपये की जो राशि है वो बैंक अकाउंट में अब आपको मिलने जा रही है। आपको बता दें, ये पाँच सौ रुपये की जो राशि है ये आपको बैंक में मिलेगी और आपका जो बैंक है वो सरकारी बैंक होना चाहिए, क्योंकि भाई पैसा जो है वो सबसे पहले सरकारी बैंक में ही जारी किया जाएगा। आगे भी काफ़ी सारी ऐसी योजनाएँ हैं सरकार की जो कि आपको मालामाल करने वाली योजना है और जिसके माध्यम से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे हम बात करें, अभी सरकार ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है कि विधानसभा चुनाव में, जैसे कि हम बात करें हरियाणा की, हम बात करें जम्मू कश्मीर की, जिसमें लगातार कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में गरीब परिवारों के हक में बड़ा ऐलान करते हुए, जैसे कि हम बात करें राहुल गांधी ने ऐलान किया था कि हम गरीब परिवारों को छः हज़ार रुपये देंगे बुढ़ापा पेंशन। अब सरकार ने खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की योगी सरकार, हम बात करें उत्तर प्रदेश की तो योगी सरकार ने ऐलान कर दिया है अभी उत्तर प्रदेश में जितने भी बुजुर्ग हैं, जी हाँ, उन सभी बुजुर्गों को सरकार 15 सितंबर के बाद अब तीन हज़ार रुपये से लेकर चार हज़ार रुपये के बीच में जो पेंशन है वो देने जा रही है। यानी कि जो पेंशन है, इसकी जो रकम है वो ज़्यादा अब सरकार जारी करेगी। वही हम बात करें भाई जिनके पास अभी भी एक भी, जी हाँ, अपना काम करने के लिए कोई व्यवसाय नहीं है और वो बहुत ही गरीब है, तो सरकार ने अब ढाई लाख रुपए से लेकर तीन लाख रुपए तक की जो राशि है वो देने का ऐलान कर दिया है और बिना किसी ब्याज के आपको जो पैसा है ये दिया जाएगा। पंद्रह सितंबर से आप सरकारी बैंकों से ये जो पैसा है ये ले सकते हैं और ये जो पैसे के लिए आपको बैंक में जाकर के ऑनलाइन तरीके से फार्म जो है वो आमंत्रित करवाने होंगे। उसके बाद तकरीबन 10 से 15 दिन के बाद अगर आपका फार्म पास हो जाता है तो आपको जो पैसा है वो सरकार की तरफ से दे दिया जाएगा, बैंक की तरफ से दे दिया जाएगा और ये जो बैंक आपको पैसा दे देगा देगा इसमें किसी प्रकार का कोई ब्याज आपसे नहीं लिया जाएगा। आगे भी काफ़ी सारी योजनाएं आती रहेंगी, छोटी बड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहे। आप बने रहें हमारे यूट्यूब चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लें इस यूट्यूब चैनल को, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। वीडियो देखने के लिए आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।